हेलो विद्यार्थियों, Dcp mix study channel में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करते हैं। जैसा कि इस वीडियो में आज आपको कल हमने यूपी बोर्ड की तैयारी करवाते समय Hindi विषय का आपको बहुत अच्छे तरीके से खंड का तैयार करवाया था। आज हम बोर्ड परीक्षा का विषय Hindi खंड ख स्टार्ट करते हैं। अब आपके बीच तन मन धन लगाकर वीडियो को देखिए, जहां तक हो सके सभी विद्यार्थियों के प्रति शेयर करिए, ताकि ये वीडियो जहां तक जाए सभी विद्यार्थी अच्छे से पढ़ लेंगे तो उनके परीक्षा के लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। ठीक है, अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। लाइक करें या ना करें, लेकिन सभी के प्रति शेयर जरूर करें। हमें लाइक पे फर्क नहीं पड़ता है, हमें ये लगा रहता है कि सभी विद्यार्थी पढ़ लें और अपने परीक्षा में अच्छा मार्क लाएं और आगे और कुछ अपने विकास के विषय में कुछ सोचें। ठीक है, अब इसी कड़ी के साथ अब कुछ मोटिवेशन आपके बीच देंगे और उसी मोटिवेशन के जस्ट बाद आपको हम खंड ख Hindi का चैप्टर Model Paper सॉल्व कराएंगे। ठीक है, अब चलते हैं, स्टार्ट करते हैं।
तो आपके बीच मोटिवेशन है विद्यार्थियों, किताबें हमें रोटी नहीं देती, किताबें हमें रोटी नहीं देती हैं, मगर ये ज़रूर बताती हैं कि हमारे हिस्से की रोटी कौन खा रहा है। इसलिए शिक्षा पर प्रवाह किया जा रहा है, क्योंकि शिक्षा सवालों को जन्म देती है। इसलिए हमारे कहने का मतलब ये है विद्यार्थियों कि बोर्ड paper को टॉप करिए और अपने आने वाली पीढ़ी को एक आम के गुच्छे की तरह आप लोग भी जन्म दीजिए। ठीक है, इसी कड़ी के साथ मैं अब वीडियो को स्टार्ट कर रहा हूँ। तो विद्यार्थियों, आपके बीच खंड ख में आठवां क्वेश्चन है, दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ Hindi में अनुवाद कीजिए। तो क्या नंबर है, उसके बाद अथवा भी आपको बताएंगे, वेरी मोस्ट है दोनों, तो ध्यान दीजिए। अब याज्ञवल्क्य उवाच न वा अरे मैत्रेयी पत्युः कामाय पति प्रियो भवति, आत्मनस्तु वै कामाय पतिः प्रियो भवति, न वा अरे जायायाः कामाय जाया प्रिया भवति, आत्मनस्तु वै कामाय जाया प्रिया भवति, न वा अरे पुत्रस्य वित्तस्य च कामाय पुत्रो वित्तं वा प्रियं भवति, आत्मनस्तु वै कामाय पुत्रो वित्तं वा प्रियं भवति, न वा अरे सर्वस्य कामाय सर्वप्रियं भवति, आत्मनस्तु वै कामाय सर्वप्रियं भवति। तो आपको ससंदर्भ Hindi में अनुवाद अब बताएंगे, ध्यान दीजिए। तो बताइए विद्यार्थियों, संदर्भ में हेडिंग डालिए, उसके बाद बताइए प्रस्तुत अवतरण हमारी या हमारा पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के आत्मज्ञ एवं सर्वज्ञ नामक पाठ से अवतरित है। ठीक है, अब आपको हम इसका अनुवाद बताएंगे।
ध्यान से देखिए, याद करके जाइए, नहीं तो पछताने का मौका मिलेगा। अब आप अनुवाद में बताइए, याज्ञवल्क्य बोले, अरे मैत्रेयी, पति की इच्छा पूर्ति के लिए यानी नारी को पति प्रिय नहीं होती, अपनी ही इच्छा पूर्ति के लिए पति प्रिय होती है और अपने स्वार्थ से ही वह पति को चाहती अथवा प्रेम करती है। अब आपको आगे बता रहे हैं, ध्यान दीजिए। उसके बाद आप बताइए, से जो बताया ना कि से ही वह पति को चाहती अथवा प्रेम करती है, नहीं अरी पत्नी की इच्छा पूर्ति के लिए पति को पत्नी प्रिय होती है और अपनी इच्छा पूर्ति के लिए पत्नी प्रिय होती है। नहीं अरे पुत्र या धन की कामना से पुत्र या धन प्रिय होता है, अपनी ही कामना की पूर्ति के लिए सब प्रिय होते हैं। आशा यह है कि मनुष्य जो कुछ भी कामना इस संसार में करता है वह दूसरों के सुख के लिए नहीं, अपितु अपने सुख के लिए, अपनी ही आत्मा की तृप्ति के लिए करता है। मनुष्य का एकमात्र लक्ष्य दूसरे किसी को सुख देना नहीं, केवल अपने को ही सुख देना है। इस प्रकार आत्मतृप्ति के लिए ही पति, पत्नी, पुत्र संबंधी आदि प्रिय होते हैं। इसलिए है मैत्रेयी, आत्मा ही देखने योग्य है। देखने के लिए अर्थात यदि देखना हो तो उसके लिए वह सुनने योग्य है, मनन करने योग्य है और ध्यान रखने या ध्यान करने योग्य है। निश्चय ही आत्मदर्शन से आत्मा के स्वरूप के ज्ञान से इस सब का ज्ञान हो जाता है। ठीक है, ये हुआ आपका अनुवाद या अर्थ। अब आपको अथवा की तरफ चलेंगे, वो भी मोस्ट है, ध्यान रखिए। ऐसे ही आपको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, बार बार रिहर्सल कर लीजिएगा, जरूर पूछे पूछे जाएंगे आपके क्वेश्चन में, मोस्ट हैं। तो हाँ स्टूडेंट, आपको आठ का ख वाला यानी अथवा वाला भी हम बताना चाहेंगे कि दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ Hindi में अनुवाद करने के लिए कहा है, तो मैं आपको दोनों बता देता हूँ, दोनों वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। तो आप आपको पढ़ के सुनाएंगे, उसके बाद आपको Hindi में ससंदर्भ और अनुवाद बताएंगे। ठीक है। महापुरुषाः लौकिक प्रलोभनेषु बद्धाः नियत लक्ष्यात्र या लक्ष्यान्न कदापि पश्यन्ति। संस्कृत पढ़े बहुत दिन हो गया यार विद्यार्थियों। देश सेवा विरक्तो अयम युवा उच्च न्यायालयस्य परिधौ स्थातु न शक्नोत्। पंडित मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय प्रभृतिभिः अन्यैः राष्ट्रनायकैः सह सो अपि, ये एस की तरह जो लगा रहता है इसे अ कहते हैं विद्यार्थियों, ध्यान रखिएगा। सो अपि देशस्य स्वतंत्रता संग्रामे अवतीर्णः देहल्यां त्रयोविंशतिं काङ्ग्रेस्याधिवेशनम् अध्यक्षपदमलङ्कृतवान्। रोलट एक्ट इत्याख्यस्य विरोधे अस्य ओजस्विभाषणं श्रुत्वा आङ्ग्लशासकाः भीताः जाताः। बहुवारं कारागारे निक्षिप्तो अपि अयं वीरः देश सेवाव्रतं नात्यजत्। ठीक, आप हेडिंग डालेंगे विद्यार्थियों संदर्भ, संदर्भ में हेडिंग डालेंगे। उसके बाद आप बताएंगे प्रस्तुत अवतरण संस्कृत दिग्दर्शिका से या के महामना मालवीय, ध्यान रखिएगा महामना मालवीय पाठ से अवतरित है। ठीक है, इतना लिख देंगे, आपको खर्च से दो नंबर मिल जाएगा। उसके बाद आपका अनुवाद होगा। तो अब आप अनुवाद भी जानिए। आप देख सकते हैं 2012 में, 2015 में और 2018 में पूछा गया है लगातार। तो इस बार भी ये 100% फंसेगा जहाँ तक उम्मीद है। तो आप हेडिंग डालेंगे अनुवाद, उसके बाद लिखेंगे कि महापुरुष सांसारिक प्रलोभनों में फंसकर अपने निश्चित लक्ष्य से कभी भी भ्रष्ट नहीं होते और देश की सेवा में अनुरक्त यह युवक उच्च न्यायालय की सीमा में न रह सका और पंडित मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय आदि अन्य राष्ट्र नायकों के साथ वह भी देश के स्वतंत्रता संग्राम में उतर पड़े। Delhi में कांग्रेस के तेईसवें अधिवेशन में इन्होंने अध्यक्ष पद को सुशोभित किया और रोलेट एक्ट कानून के विरोध में इनके ओजस्वी भाषण को सुनकर अंग्रेज शासक भयभीत हो गए। बहुत बार जेल में जाने पर भी इस वीर ने देश सेवा व्रत को नहीं छोड़ा। इतना आप लेंगे, खर्च से आपका नंबर ऐड हो जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन के प्रति चलते हैं। अब आपके बीच आठ का ख नंबर क्वेश्चन है विद्यार्थियों, दिए गए पद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ Hindi में अनुवाद कीजिए। अभी तक गद्यांश चल रहा था आठ का क में, अब ख में चल रहा है पद्यांश का ससंदर्भ Hindi में अनुवाद करना है। ठीक है, तो पहला है और अथवा में भी है, तो दोनों मोस्ट हैं, आपको दोनों बताएं क्योंकि बार बार हम Model paper नहीं बनाएंगे। तो सहसा विधित न क्रियाम विवेकः परमापदाम पदम वृणुते ही विमर्शकारिणं गुणलुब्ध्वाः स्वयमेव संपदः। ठीक, अथवा वाला भी पढ़ लेते हैं। जयंती ते महाभागा जनसेवा परायणाः जरा मृत्यु भयम नास्ति येषां कीर्तितनयोः क्वचित। तो आपको पहले हम आ, ये वाला बताएंगे, ऊपर ही वाला, उसके बाद हम जब वो वाला बता लेंगे तो हम अथवा वाला भी बता देंगे। ठीक है, ध्यान से देखिए।
आपको पहले संदर्भ में हेडिंग डालना होगा, यह श्लोक संस्कृत दिग्दर्शिका के सुभाषितान या सुभाषितरत्नानि शीर्षक पाठ से अवतरित है। ठीक है, तो उसके बाद अब आप अनुवाद पहला वाला कीजिए। आपके बीच पहला वाला यही था, सहसा विधीत न क्रियाम विवेकः परमा पदाम पदम वृणुते ही विस्म शिकारिणम गुणलुब्ध्वाः स्वयंदेव संपदा। तो आप बताइए अनुवाद में कि बिना विचार किए कार्य नहीं करना चाहिए, अज्ञान परम आपत्तियों का स्थान है। निश्चित ही विचार कर कार्य करने वाले व्यक्ति को गुणों को लाभ ही और संपत्तियां यानी लक्ष्मी स्वयं वर्ण करता है। ठीक है, इतना आप लिखिए, खर्च से आपका नंबर सात नंबर जुड़ जाएगा, राइट। अब अथवा वाला भी आपको बता देते हैं। अथवा वाले में आपके बीच यही था विद्यार्थियों, जयंत ते महाभागा जन सेवा परायणाः जरा मृत्यु भयम नास्ति येषां कीर्तितनो क्वचित। जैसा कि 2010, 12, 14, 17, 2021 में पूछा गया था, 2022 में भी पूछा जाएगा। ये मोस्ट है, ध्यान रखिएगा, वेरी मोस्ट है। संदर्भ में आप हेडिंग डालेंगे और बताएंगे कि प्रस्तुत श्लोक संस्कृत दिग्दर्शिका के महामना मालवी नामक पाठ से अवतरित है। प्रस्तुत श्लोक में मालवीय जी के द्वारा अंधकार में डूबे हुए मनुष्यों को सम्मान या सन्मार्ग दिखाने का वर्णन किया गया है। ठीक है, इतना बताएंगे। उसके बाद अनुमान में लिखेंगे, जन सेवा में लगे महापुरुष की जय हो, जिनके यश रूपी शरीर को कहीं भी बुढ़ापे और मृत्यु का भय नहीं है और उपदेश देते थे, अतएव यह शब्द आज भी वैसे ही स्वीकार किया गया है। ये सिद्धांत क्रमशः इस प्रकार हैं: अहिंसा, सत्य, तीसरा नंबर चोरी न करना, चौथा प्रमोद या प्रमाद न करना, और पांचवा है आपके भी दिख रहा होगा ब्रह्मचर्य। ठीक है, इतना आप बढ़िया से लिख देंगे, आपको खर्च सात नंबर मिल जाएगा खुशी खुशी। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं विद्यार्थियों। तो विद्यार्थियों आपके पीछे नौवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों में से किन्हीं दो के अर्थ लिखते हुए वाक्य प्रयोग कीजिए। तो ठीक है, मैं आपको दो नहीं बल्कि जितना दिया गया है आपके क्वेश्चन paper पूरा मैं बताऊंगा, बार बार Model Paper तो नहीं बनाना होगा। तो पहला है आप भला तो जग भला, ये भी अभी आपको बहुत अच्छे से अर्थ बताकर वाक्य प्रयोग करेंगे। गड़े मुर्दे में उखाड़ना, आधा तीतर आधा बटेर, घर की मुर्गी दाल बराबर, उल्टी गंगा बहाना, खून सफ़ेद होना। अब देखिए आपके बीच आगे हम सभी का अर्थ बता के वाक्य प्रयोग करते हैं और आप लोगों को कैसे करना होगा ध्यान दीजिए।
तो पहला यही था विद्यार्थियों आपके बीच कि आप भला तो जग भला। तो आप बताइए अच्छे व्यक्ति की दृष्टि से सब अच्छे होते हैं। आप भला तो जग भला का मतलब यही होता है कि अच्छे व्यक्ति की दृष्टि से सब अच्छे होते हैं, जैसा कि 2012 डीएम में पूछा गया था, ध्यान रखिएगा। वाक्य प्रयोग अगर किया जाए तो दूसरों की चिंता छोड़कर पहले अपना कल्याण करो, तुम्हारा कल्याण होगा तो सबका होगा, क्योंकि आप भला तो जग भला। ठीक, यह हो गया पहला का, ध्यान रखिए। अब दूसरा का बताएंगे। तो दूसरा आपके बीच था गड़े मुर्दे उखाड़ना। तो गड़े मुर्दे उखाड़ना का अर्थ होता है विद्यार्थियों पुरानी दबी हुई बातों को फिर से सामने वाला, जैसा कि 2014 और 2016 में पूछा गया था। ठीक है, तो आप इसका वाक्य प्रयोग हेडिंग डालकर करेंगे। तुम दोनों को अब प्रेम से रहना चाहिए, गड़े मुर्दे उखाड़ने से क्या लाभ, उन पुरानी बातों को भूल जाओ। ठीक है, खड़ से कर लेंगे तो आपका नंबर ऐड हो जाएगा। अब नेक्स्ट वाला क्या है उसका भी अब अर्थ बताकर वाक्य प्रयोग करना है। आपके बीच दिख रहा होगा आधा तीतर आधा बटेर, ये भी क्वेश्चन में था। तो इसका मतलब होता है बेमेल मिश्रण, ये कि 2013 और 2016 में पूछा गया था। अगर आप इसका वाक्य प्रयोग करेंगे तो यही बनेगा कि राज्य सरकार को आधा तीतर आधा बटेर कहना उपयुक्त है। ठीक है, ऐसे ही करना है। नेक्स्ट वाला आप देखते हैं, आपके भी नेक्स्ट वाला है घर की मुर्गी दाल बराबर, ये भी क्वेश्चन पूछा था। तो आप बताइए घर की वस्तु का कोई मान नहीं, इसका मतलब ये होता है 2016 में पूछा था। ठीक है, इसका वाक्य प्रयोग हेडिंग डालकर करिए। तुम अपने योग्य भाई को छोड़कर दूसरों के पैर चाटते फिरते हो, सच है तुम्हारे लिए तो घर की मुर्गी दाल बराबर। ठीक है, इतना एक दिन खट से नंबर ऐड हो जाएगा। ज़रूर पूरा पढ़ लीजिएगा विद्यार्थियों, क्योंकि बहुत मेहनत लगकर जान लीजिए वीडियो बना रहे हैं, और सभी लोग शेयर भी करिएगा, जान लीजिए ये तो ठीक नहीं होगा विद्यार्थियों। आपके बीच पांचवा नंबर था विद्यार्थियों उल्टी गंगा बहाना। तो आप बताइए परंपरा से हटकर कार्य करना, जैसा कि 2015, 2017 और 2021 में भी पूछा था। ठीक है, इसका आप वाक्य प्रयोग बनाएंगे तो बनेगा चाचा के ऊपर हुक्म चलाकर क्यों उल्टी गंगा बहा रहे हो। इतना आप खर्च बना देंगे, आपका नंबर ऐड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं। आपके बीच लास्ट वाला मुहावरा है खून सफ़ेद होना। उसका अर्थ होता है उत्साह का समाप्त हो जाना, यानी बहुत डर जाना। 2017 में पूछा गया था, यह भी मोस्ट है। इसका वाक्य प्रयोग बनाया तो बनेगा अपने सामने एक बहुत ही भयानक चेहरे की व्यक्ति को खड़ा देखकर माना मानो उसको या उसका खून सफ़ेद हो गया, यानी अपने सामने एक बहुत ही भयानक चेहरे के व्यक्ति को खड़ा देखकर मानो उसका खून सफ़ेद हो गया। ठीक है, लास्ट था। ओके, इतने में बहुत ही इंपॉर्टेंट सभी थे मुहावरे, पढ़ लीजिएगा अच्छे से, फंसेगा जरूर।
विद्यार्थियों, आपके बीच प्रश्न नंबर दस का क्या है, निम्नलिखित शब्दों के संधि विच्छेद के सही विकल्प का चयन कर लिखिए, जो कि एक क्वेश्चन एक नंबर का है, तीन क्वेश्चन है तीन नंबर का है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है स्वागतम का संधि विच्छेद है, तो क नंबर स्वाधन आगतम, ख नंबर स्वधन आगतम, ग नंबर सुधन आगतम, घ नंबर स्वाद स्वागधन तम। आपको दस सेकंड का टाइम दिया जाता है, पता हो तुरंत कमेंट में बताइए। One two three four five six seven eight nine ten. तो अगर पता नहीं है तो आप जान लीजिए, स्वागतम का संधि विच्छेद ऑप्शन नंबर ग वाला करेक्ट होना चाहिए, सुधन आगतम। जी हाँ, करेक्ट आंसर है, ध्यान दीजिएगा, गलत नहीं होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ग करेक्ट है, सुधन आगतम बराबर स्वागतम। ठीक है, दूसरे नंबर पर चलते हैं आपके बीच, सर्वेशः का संधि विच्छेद है, तो सर्वेशः का संधि विच्छेद है, तो ऑप्शन नंबर क सर्वेधन एष, ऑप्शन नंबर ख सर्वधन ईश, ऑप्शन नंबर ग सर्वाधन ईश, ऑप्शन नंबर घ साधन ईश। तो अगर पता हो तो कमेंट में तुरंत बताइए, पाँच सेकंड का इस पे टाइम दिया जाता है। One two three four five, ये होगा ऑप्शन नंबर ग, यानी सर्वाधन ईश, इसमें राइट आंसर होना चाहिए, ग नंबर करेक्ट होना चाहिए। ठीक, उसके नंबर उसके बाद आपका तीसरा क्वेश्चन है कि तीसरा क्वेश्चन ये है विद्यार्थियों आपके बीच, पद्मेशा का संधि विच्छेद है, पद्मेशा का संधि विच्छेद है, तो ऑप्शन नंबर क पद्माधन ईशा, ऑप्शन नंबर ख पद्मधन ऐसा, ऑप्शन नंबर ग पद्माधन ईशा, ऑप्शन नंबर घ पदधन मेषा। तो पद्मेशा का जो इसमें राइट आंसर होगा विद्यार्थियों वो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर क, यानी पद्माधन ईशा, पहले वाला होगा करेक्ट आंसर है। ठीक है, इतना आप कर देंगे आपको तीन नंबर मिल जाएगा खट से। ओके, हम नेक्स्ट क्वेश्चन के प्रति चलते हैं। आप विद्यार्थियों आपके बीच दस का ख नंबर क्वेश्चन है, दस का ख का पहला, यानी दिए गए निम्नलिखित शब्दों के विभक्ति और वचन के अनुसार चयन कीजिए, जो कि ये दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन इसके बाद वाला है। तो नाम में विभक्ति और वचन है, तो क नंबर तृतीया विभक्ति एक वचन, ख नंबर सप्तमी विभक्ति एक वचन, ग नंबर चतुर्थी विभक्ति बहुवचन, घ नंबर द्वितीय विभक्ति बहुवचन। अगर पता हो तुरंत कमेंट में बताइए, दस सेकंड का टाइम दिया जाता है। नाम में विभक्ति और वचन है, आप बताइए।
टाइम समाप्त हो गया। इसका राइट आंसर होगा विद्यार्थियों, वो होगा ऑप्शन नंबर ख, यानी सप्तमी विभक्ति एक वचन, इसमें करेक्ट होगा। ठीक है, आप लोग को हम ज़्यादा समझाने का टाइम प्रयास इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि आप लोग को अगर ज़्यादा समझाएंगे तो आप लोग भी paper में वैसे ही करेंगे, ज़्यादा समय वेस्ट कर देंगे तो आपका टाइम लॉस हो जाएगा और आप छोड़कर चले आएंगे तो आपका नंबर कम हो जाएगा। इसलिए जितना पूछे केवल आप उतने जवाब दीजिए। ठीक है, जहाँ समझाने लायक होगा मैं हम मैं वहाँ पर खुद ही अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ। इतना आप करिएगा। आप, अब आप देखिए ख का दूसरा नंबर देखिए क्या क्वेश्चन कह रहा है। ख का दूसरा नंबर क्वेश्चन है विद्यार्थियों, आत्मने में विभक्ति और वचन है। तो क नंबर सप्तमी विभक्ति एक वचन, ख नंबर पंचमी विभक्ति एक वचन, ग नंबर सब चतुर्थी विभक्ति एक वचन, घ नंबर षष्ठी विभक्ति एक वचन। इसमें भी दस सेकंड का टाइम दिया जाता है। पता हो तुरंत कमेंट में बताइए। मैं टाइम इसलिए देता हूं ताकि आप लोग भी समझें कि मैं कितना पढ़ रहा हूं कितना नहीं, ताकि सर को तुरंत कमेंट में बताएं, तभी सर को पता चले कि विद्यार्थी कितना पढ़ रहे हैं कितना और क्या कर रहे हैं। ठीक है, तो टाइम अब ओवर हो चुका है। तो आत्मविभक्ति और वचन है तो इसमें राइट आंसर होगा विद्यार्थी वो होगा ऑप्शन नंबर ग, यानी चतुर्थी विभक्ति एक वचन। इसमें करेक्ट आंसर होगा चतुर्थी विभक्ति एक वचन, ऑप्शन नंबर ग करेक्ट होगा। ठीक है, इतना लगा लेंगे, दोनों करेक्ट कर देंगे, दो नंबर खट से मिल जाएगा। छोटे छोटे नंबर ही जुड़ते चली जाते तो बड़ी नंबर बन जाती है, इतना ध्यान रखिएगा विद्यार्थियों। अगर एक छोड़ दिए, चलो एक छोड़ दिए तो फिर ऐसे छोड़ते छोड़ते नंबर जीरो हो जाएगा। तो विद्यार्थियों आपके बीच ग्यारह का क्या नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चुनकर लिखिए। कपट कपाट, प्रश्न नंबर एक है कपट कपाट, तो आप बताइए क कप और प्लेट, ख किवाड़ और खिड़की, ग धोखा और दरवाजा, घ पर्दा और किवाड़। दस सेकंड का टाइम दिया जाता है, अगर पता हो तुरंत कमेंट में बताइए कपट कपाट का सही अर्थ क्या होगा। धोखा और दरवाजा, टाइम ओवर हो गया है विद्यार्थियों। धोखा और दरवाजा, ठीक है, ये करेक्ट आंसर होगा। इतना अगर दिखाएं तो एक नंबर खट से मिल जाएगा। ठीक है, दूसरा नंबर है, दूसरा नंबर है आपके बीच जलद और जलद, जलज और जलद, इसमें आपको राइट आंसर बताना होगा क्या है। तो बादल और कमल, कमल और बादल, कमल और तालाब, तालाब और कमल। इसमें भी दस सेकंड का टाइम दिया जाता है, अगर पता हो तुरंत कमेंट में बताइए।
हाँ, आपका टाइम ओवर होगा विद्यार्थियों। तो इसका राइट आंसर होगा विद्यार्थियों कमल और बादल। ठीक है, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ख करेक्ट आंसर होगा। तो ये लगा लेंगे खट से आपको दो का दो नंबर पूरा मिल जाएगा। ठीक है, अब ग्यारह का ख पर चलते हैं, आप देखते हैं उस पर क्या क्वेश्चन है। आपके बीच ग्यारहवें का ख नंबर है विद्यार्थियों, निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए। तो विद्यार्थियों बार बार Model Paper नहीं बनाऊंगा, मैं चारों का दो दो नहीं बल्कि तीन तीन अर्थ बता देता हूँ। जैसे अनंत का अगर आपको बताऊं तो अनंत का अर्थ होता है आकाश, समुद्र, ब्रह्म। लिख भी देते हैं, आकाश, समुद्र, ब्रह्म। ठीक है, राइटिंग में नहीं जाइएगा, मैं जो बोल रहा हूँ वैसे आप लिखते जाइएगा बस। अब पतंग की बात करें तो पतंग का सूर्य, गुड्डी, पृथ्वी, क्या होगा? सूर्य, गुड्डी, पृथ्वी। ठीक है, अखर की बात करें तो पक्षी, तार, गंधर्व, पक्षी, तार, गंधर्व। ठीक है, और अगर दल की बात करें तो दल की हमारी हो जाएगा समूह, पत्ता, समूह, पत्ता। राइट, ये सब हो गया हमारा सभी का अर्थ। आप सभी अच्छे से सुने होंगे, लिख लीजिएगा अच्छे, अच्छे से सभी चारों का बढ़िया से याद भी कर लीजिएगा, paper में जरूर फंसेगा कोई ना कोई, अच्छे से फंस जाएगा, आपको दो नंबर खट से मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विद्यार्थियों के पीछे ग्यारह का ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करके लिखिए। तो क्वेश्चन पहला है हमारा आपके बीच, वह स्त्री जिसकी कोई संतान न हो। जैसा कि एक क्वेश्चन एक नंबर का है, ठीक है, तो दो नंबर का क्वेश्चन ये वाला है ग्यारह नंबर। तो वह स्त्री जिसकी कोई संतान न हो, ऑप्शन ए कुलटा, ऑप्शन बी बांझ, ऑप्शन सी अप्रसूता, ऑप्शन डी विधवा। कमेंट में बताइए, पाँच सेकंड का टाइम दिया जाता है। One two three four five. इसका राइट आंसर होगा विद्यार्थियों वो होगा वह स्त्री जिसकी कोई संतान न हो उसे कहते हैं बांझ। ठीक है, आप करेक्ट आंसर बांझ पे लगा दीजिएगा, एक नंबर खर्च से मिल जाएगा। राइट, दूसरा नंबर क्वेश्चन है विद्यार्थियों आपके बीच, जिसका जन्म न हुआ हो, जिसका जन्म न हुआ हो, ऑप्शन है जन्महीन, ऑप्शन बी जन्म रहित, ऑप्शन सी अजर, ऑप्शन डी अजन्मा। तो पाँच सेकंड का इसका भी टाइम दिया जाता है। One two थ्री, फोर, फाइव। तो इसका राइट आंसर होगा विद्यार्थियों वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अजन्मा। जिसका जन्म न हुआ हो उसे हम कहते हैं अजन्मा। इसका भी एक नंबर मिल जाएगा, यानी दो नंबर इसमें भी आप पा जाएंगे। ठीक है, अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विद्यार्थियों आपके बीच ग्यारह का घ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो को शुद्ध कीजिए। तो हम आपको तीनों बताएंगे। केवल चार रुपए मात्र दीजिए, यहाँ पर आप देखिए किन्हीं दो को शुद्ध करना है तो आप अच्छे से बताइए, या तो केवल ही रहना चाहिए या तो मात्र ही रहना चाहिए। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा केवल चार रुपए दीजिए, यहाँ पर मात्र नहीं रहेगा। ओके, मात्र हट जाएगा तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा केवल चार रुपये दीजिए। ठीक है, अब दूसरा क्वेश्चन है, हवा ठंडी बह रही है, तो इसका आंसर होना चाहिए जस्ट हवा को ठंडी की जगह और ठंडी को हवा की जगह कर देना चाहिए। तो यानी ठंडी हवा बह रही है, जस्ट उसका उल्टा हो जाएगा, यानी हवा ठंडी की जगह और ठंडी हवा की जगह तो हमारी हो जाएगी ठंडी हवा बह रही है। ठीक है, अब तीसरा क्वेश्चन है हमारा, अनेकों बार देख चुका हूँ, तो यहाँ पर अनेकों नहीं होना चाहिए बल्कि यहाँ पर होना चाहिए अनेक, अनेक बार देख चुका हूँ। ठीक है, ये हो गया हमारा शुद्ध, इसमें आप कर लीजिए दो नंबर इसमें भी पा गए। ठीक, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आपके बीच क्वेश्चन नंबर बारह है विद्यार्थियों का नंबर है, हास्य अथवा वीर रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए, जब जो कि <clears throat> दो नंबर का क्वेश्चन इसमें भी है। और ख नंबर है, अनुप्रास अथवा रूपक अलंकार का लक्षण उदाहरण सहित लिखिए, जो कि ये भी दो नंबर का है। और ग नंबर क्वेश्चन है, चौपाई अथवा सोरठा छंद लक्षण उदाहरण सहित लिखिए, जो कि दो भी दो नंबर का ये भी है, यानी छः नंबर का ये बारह नंबर क्वेश्चन है। तो आपको अब बारी बारी से करके पहले आपको रस बताएंगे, फिर अलंकार बताएंगे, फिर छंद बताएंगे। ठीक है, वैसे ही आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बारी बारी से सब चीज़ देख लीजिए, याद करके जाइए। और अब आपका स्टार्ट करते हैं, रस की बात करते हैं, जो कि आपके बीच में क्वेश्चन हास्य रस का पूछा था, तो आप बताइए, जैसे कि 2012 में, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 में लगातार पूछा गया है। तो आप बताइए कि विलक्षण आकृति विकृत चेष्टाएं आपको अच्छे समझा रहे हैं, वचन या कार्य देकर हृदय में उत्पन्न हास्य नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के संयोग के हास्य रस का रूप ग्रहण करता है। इतना आप लिखेंगे। उसके बाद अगर लिखने की इच्छा हो तो और आगे बढ़ा कर लिख सकते हैं कि हास्य रस संभवतः सभी रसों में सुखात्मक रस होता है। हास्य दो प्रकार के होते हैं, जो हास्य स्वतः उत्पन्न हो जाता है उसे आत्मस्य हास्य कहते हैं। जो हास्य दूसरों को हंसते हुए देखकर उत्पन्न होता है उसे परस्त हास्य कहते हैं। हास्य की छह दशाएं हैं। पहला स्मित, दूसरा हसित, तीसरा विहसित, चौथा उपहसित, पांचवा अपहसित, छठवां अतिहसित। हास्य रस के स्थायी भावादि इस प्रकार के हैं। संचारी भाव हम्म, हंसे चपलता, अनुभाव आंखों का खिलना, होठों का हिलना। उदाहरण की बात करें तो विंध्य के वासी उदासी तपे व्रत महा विनु नारी दुखारी, और गौतम तीय तरी तुलसी सो कथा सुनवे मुनि वृंद सुखारे। हाँ <clears throat> हैं शीला सब चंद्रमुखी परसे पद मंजुल कुंज तिहारे, और कीन्ही भली रघुनायक जू करुणा करि नानन को पगुधारे। ठीक है, ये उदाहरण आप लिख सकते हैं, बहुत अच्छा है। ये हो गया हास्य रस। ठीक है, उसके बाद वीर रस अथवा में भी दिया था, आपको वीर रस भी बताएंगे। अब आप देख सकते हैं कि वीर रस भी पूछा था अथवा में, देख सकते हैं कि सभी बार पूछा गया है क्वेश्चन हर ईयर में। तो वीर रस का आप बताइए कि उत्साह नामक अस्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भावों के संयोग से वीर रस की दशा को प्राप्त होता है। भरत मुनि के अनुसार श्रृंगार, रौद्र और विभत्स रसों की भांति वीर रस भी मूल रस है। साहित्य श्राव के अनुसार चार प्रकार के वीर माने गए हैं, युद्धवीर, दानवीर, दयावीर और धर्मवीर। तो अस्थायी भाव की बात करें तो इसके अस्थायी भावाद इस प्रकार हैं। अस्थायी भाव उत्साह, आलम्बन शत्रु और या शत्रु, और उद्दीपन विभाव शत्रु की चुनौती रणभेरी। और अनुभाव की बात करें तो आश्रय के अंगों को फड़कना और आक्रमण करना, शस्त्र प्रहार। और आश्रय की बात करें तो नायक। संचारी भाव स्मृत, धृत, अमर्ष, वितर्क, हर्ष, गर्व और उग्रता आदि। उदाहरण की बात करें तो मंगल सगुन हूँ ही सब काहूँ, फरक ही सुखद विलोचन बाहूँ, भरत ही साहस समाज उछाहूँ, मिला ही राम मिटहि दुख दाहूँ। ये धर्मवीर तुलसीदास जी लिखे थे। तो ये आप वीर रस की व्याख्या सहित अच्छे से उदाहरण दे सकते हैं। ठीक है, <clears throat> देखिए मैं व्याख्या इसलिए पूरा अच्छे से टाइपिंग कर दिया हूँ ताकि एग्जामिनर को भी प्रभाव पड़े और आप लोग अच्छे से मेहनत करके याद करके जाएंगे तभी आप टॉप कर पाएंगे। ठीक है, एग्जामिनर को भी प्रभाव पड़े तभी तो विद्यार्थी समझेंगे कि हाँ विद्यार्थी भी अच्छा लिखा है, इसको नंबर पूरा क्यों ना दिया जाए। ठीक है, इतना लिखेंगे तो आपको हर से नंबरिंग ऐड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जैसा कि आपके बीच अनुप्रास अलंकार भी पूछा था, ये जो कि बहुत बार पूछा गया आप देख सकते हैं। और अनुप्रास अलंकार की परिभाषा की बात करें तो काव्य में जहाँ एक ही व्यंजन की आवृत्ति बार बार हो, स्वर में भले ही भिन्नता हो, वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। उदाहरण जैसे आपको दे सकते हैं, जैसे आगे देखिए उदाहरण भी आपके बीच लिखा है।
भायप भगति भरत आचरनु, कहत सुनत दुख दूषण हरनु। यानी इसमें भ त द व्यंजनों की आवृत्ति बार बार हुई है, अतः यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, रूपक अलंकार। रूपक अलंकार आपके बीच है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, बहुत बार पूछा गया है रूपक अलंकार में भी, जहाँ उपमेय को उपमान के रूप में कहा जाए वहाँ रूपक अलंकार होता है। जैसे हमारे हरिहारिल की लकड़ी सूरदास जी की है, तो आप ये ऐसा लिख सकते हैं। और अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आपके बीच बारह का ग नंबर क्वेश्चन है विद्यार्थियों, चौपाई। तो आप बताइए, देख लीजिए आपके बीच कितना, कितने बार कितने ईयर में पूछा गया है, देख रहे हैं आपके बीच दिख रहा होगा। तो आप बताइए इसका परिभाषा। यह सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। दो चरणों को अर्धाली कहते हैं। चरणांत में जगण यानी वन एस वन अथवा तगण एस एस वन होने से इसका सौंदर्य नष्ट हो जाता है। ठीक है, तो देख सकते हैं आपके बीच। सकल स्नेह शिथिल रघुवर के, गए कोस दुई दिन कर ढर के, जल थल देख बसे निसि बाते के, और कौन गमन रघुनाथ प्रीते। तो आप देख सकते हैं आपके बीच आ, इसमें पाई पाई पाई, और इसमें देख रहे हैं मात्राएं सोलह मात्राएं इसमें हुई हैं, सोलह मात्राएं इसमें हुई हैं, सोलह मात्राएं इसमें हुई हैं, और देख सकते हैं सोलतियाँ अड़तालीस। तो आपको बताया गया है अभी कि यह सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं। देखिए चार चरण हैं और प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। देख लीजिए आप सोलह सोलह मात्राएं हैं और दो चरणों को अर्धाली कहते हैं। देखिए ये अर्धाली है और वन एस वन और टू टू यानी एस एस वन होने का इसका सौंदर्य नष्ट हो जाता है। यानी इस छंद के चरण, प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं, अतः यह चौपाई छंद है। यह तुलसीदास रामचरितमानस से लिया गया है, ध्यान रखिएगा। इतना आप खर्च से कर देंगे तो आपको खर्च से नंबर ऐड हो जाएगा। इतना मैं पूरा व्याख्या से इसलिए बताता हूँ क्योंकि आपको कोई किसी भी प्रकार का दिक्कत न आए। ठीक है, अब आपको बताऊंगा सोरठा। देखिए सोरठा भी जान लीजिए, ये अब वो पक्का फंसेंगे, याद कर लीजिएगा। तो विद्यार्थियों आपके बीच अथवा में सोरठा भी दिया था, तो आप सोरठा में देख रहे हैं कितने बार पूछा गया है, यह भी वेरी इंपॉर्टेंट है। यह अर्धसममात्रिक छंद है जिसके प्रथम और तृतीय चरण सम होते हैं और उनमें ग्यारह मात्राएं होती हैं तथा अंत में गुरु लघु वर्ण होते हैं। द्वितीय और चतुर्थ चरण में तेरह मात्राएं होती हैं। कहीं कहीं तुक भी मिलता है, यह दोहों का उल्टा होता है। ठीक है, अब आपको उदाहरण बताएंगे, दिखाएंगे। देखिए देखिए उदाहरण अब आपको बताएंगे। सुनत सुमंगल बैन मन प्रमोद तन पुलक भर सरद सरोरु नैन। देख रहे हैं प्रथम चरण में ग्यारह मात्राएं, द्वितीय चरण में तेरह मात्राएं, तृतीय चरण ग्यारह मात्राएं और चतुर्थ चरण तेरह मात्राएं। तो यह तुलसीदास रामचरितमानस से लिया गया है। उक्त पद के प्रथम और तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं तथा द्वितीय और चतुर्थ चरण में तेरह तेरह मात्राएं हैं। ठीक है, तो जिनके अंत में गुरु लघु है, अंत यह सोरठा छंद है। ठीक है, इतना आप लिख देंगे, खट से आपका नंबर ऐड हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है विद्यार्थियों आपके बीच, किसी विद्यालय के प्रबंधक के नाम प्रवक्ता पद पर अपनी नियुक्ति हेतु एक आवेदन पत्र लिखिए, जो कि ये छः नंबर का क्वेश्चन है। ये वेरी मोस्ट है क्वेश्चन, आएगा फंसेगा हंड्रेड परसेंट, पढ़ लीजिएगा नहीं तो पहचाने का मौका मिल जाएगा। आगे देखिए, अब आपको हम बताएंगे कैसे कैसे क्या करना है। तो विद्यार्थियों आपके बीच क्वेश्चन यही कहा था कि किसी विद्यालय के प्रबंधक के नाम प्रवक्ता पद पर अपनी नियुक्ति हेतु एक आवेदन पत्र लिखिए। तो आप देख रहे हैं आपके बीच कैसे लिखा है। तो हेडिंग डालिए यहाँ पर सेवा में, फिर उसके बाद लिखिए प्रबंधक केपी इंटर कॉलेज इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, कुछ भी लिख सकते हैं, कॉलेज का नाम कुछ भी एक्स वाई जेड। विषय पर आप हेडिंग ऐसे डालेंगे, प्रवक्ता पद पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र। मेन पॉइंट यही है, जिस प्रकार से आपको जिससे पूछ रहा है। फिर महोदय, फिर अमर उजाला के रविवार सत्रह मई दो हज़ार कुछ भी सन में डाल सकते हैं। के अंक में प्रकाशित आपके विज्ञापन के संदर्भ में प्रवक्ता अर्थशास्त्र के रिक्त स्थान हेतु मैं आवेदन घोषित कर रहा हूँ। मेरी शैक्षिक योग्यता एवं अनुभवी या अनुभव निम्नवत है। क्रम संख्या इसमें डालिए यहाँ पे, और परीक्षा सन परीक्षा संख्या और वर्ष, श्रेणी, संस्था का नाम, ठीक है, इतना सब डालकर, हाँ, जैसे हाई स्कूल में उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था प्रथम श्रेणी से, और संस्था का नाम मैंने कहाँ से पढ़ा, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद से। इंटरमीडिएट उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ, फिर बीए दो हज़ार में हुआ, फिर एमए दो हज़ार दो में हुआ। ठीक है, कितना कितना श्रेणी में कितना क्या आया, संस्था का नाम क्या कैसे है, ठीक है, जहाँ मैंने पढ़ा। तो उसके बाद इतना करने के बावजूद अब आपको अनुभव में हेडिंग डाल कर लिखना होगा। मैं 2004 में एमए पी इंटर कॉलेज जौनपुर में अर्थशास्त्र प्रवक्ता, ठीक है, उसके आगे आप देख सकते हैं कैसे क्या लिखना होगा। ऐसे ही आपको बढ़िया ध्यान से अच्छे से टाइटल में दो चार बार अच्छे से देख देख कर प्रयास कर लीजिएगा। आगे देखिए आपको कैसे लिखना होगा। आप के रूप में कार्य कर रहा हूं, परंतु यह पद अस्थायी है। ठीक है, आपसे निवेदन है, देखिए कहाँ से मैं लिख रहा हूँ। आपसे निवेदन है कि मेरी शैक्षणिक योग्यता पर विचार करते हुए मुझे अपने कॉलेज में सेवा का अवसर प्रदान करने की कृपा करें। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मैं अपने परिश्रम कार्य क्षमता एवं अध्यापन कार्य से अपनी छात्रों को सदैव संतुष्ट रखूँगा और आपको किसी भी प्रकार का शिकायत का अवसर नहीं दूंगा। दिनांक यहाँ पर डालना होगा अठारह मई, कुछ भी सन में डाल सकते हैं। संलग्नक प्रमाण पत्रों की सत्यापित प्रतिलिपियाँ, आवेदक जो भी नाम हो एक्स वाई जेड कर सकते हैं और जो भी स्थान हो, जैसे तेरह कीटगंज इलाहाबाद मैंने यहाँ पर स्थान टाइप किया, ठीक है। इतना आप कर देंगे, खट से आपका नंबर ऐड हो जाएगा। मुस्कुराते हुए आप छः नंबर खट से पा जाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अब विद्यार्थियों के बीच प्रश्न नंबर चौदह है जो कि लास्ट है। निम्नलिखित विषयों यानी शीर्षकों में किसी एक पर अपनी भाषा शैली में निबंध लिखिए, जो कि ये नौ नंबर का है विद्यार्थियों, ये वेरी मोस्ट है, ये दोनों फंसेंगे। पहला वन रहेंगे हम रहेंगे, यानी जंगल रहेंगे तो हम रहेंगे, यानी वृक्ष पेड़ पौधे रहेंगे तो हम रहेंगे। और दूसरा स्वास्थ्य ही सारे सुखों का मूल है, ठीक है। हम आपको दोनों विस्तार से अच्छे से बता देते हैं निबंध में, और आपको वैसे ही लिखना होगा, ठीक है। और <clears throat> ध्यान से देखिए, तो आप वन रहेंगे हम रहेंगे में निबंध लिखिए, हेडिंग डालिए प्रस्तावना एक्सप्यूजन। तो वन प्राकृतिक ऊर्जा के मुख्य स्रोत है और वनों में उगने वाले वृक्ष हमारे जीवन का मुख्य अंग है, क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड का सेवन करने करके हमें प्राणदायी ऑक्सीजन देते हैं। किसी भी देश के आर्थिक विकास व उसकी समृद्धि में वनों का महत्वपूर्ण स्थान है। आर्थिक विकास के लिए वन केवल कच्चे माल की पूर्ति ही नहीं करते और वरना बाढ़ नियंत्रण करके भूमि के कटाव को भी रोकते हैं। हाँ, पंडित जवाहरलाल नेहरू के शब्दों में अगर कहा जाए तो एक उगता हुआ वृक्ष राष्ट्र के प्रगति की जीवित प्रतीक है। भारतीय अर्थव्यवस्था में वनों का अत्यंत महत्व है और इनसे न केवल जलाने के लिए लकड़ी मिलती है, वरना उद्योगों के लिए कच्चे पदार्थ, रोगों के उपचार के लिए अनेक औषधियाँ, पशुओं के चारा और सरकार को राजस्व की भी प्राप्ति होती है। वन देश की जलवायु को संतुलित बनाए रखने या रखते हैं। वर्षा को आगे देखिए नियंत्रित करते हैं, भूमि कटाव को कम करते हैं, रेगिस्तान को बढ़ने से रोकते हैं तथा देश के प्राकृतिक सौंदर्य में वृद्धि करते हैं। वनों के महत्व को प्रदर्शित करते हुए जे एस कॉलिंस का कथन है कि वृक्ष पर्वतों को थाम रखते हैं और तूफानी वर्षा को दबाते हैं तथा नदियों को अनुशासन में रखते हैं। वे झरनों को बनाए रखने या रखते हैं तथा पक्षियों का पोषण भी करते हैं। वनों से प्राप्त प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष लाभों का विवरण इस प्रकार है। पहला हेडिंग डालेंगे क्या नाम है प्रत्यक्ष लाभ। वनों से प्राप्त होने वाले प्रत्यक्ष लाभ निम्नलिखित रूपों में जाने जा सकते हैं। वनों से हमें अनेक प्रकार की लकड़ियाँ प्राप्त होती है जो मुख्यतः ईंधन के रूप में जलाने के काम आती है। इनमें साल, सागौन, चीड़, देवदार, शीशम, आबनूस तथा चंदन आदि की लकड़ियाँ मुख्य हैं और जिनका उपयोग फर्नीचर, रेल के डिब्बे, स्लीपर, जहाज, माचिस आदि बनाने तथा इमारती लकड़ी के रूप में किया जाता है। ठीक है, अब आपको हम अप्रत्यक्ष लाभ बताएंगे। ज़्यादा बड़ा निबंध नहीं देना चाहेंगे आप लोगों को, जितना हो सकेगा उतना ही अच्छे से, ज़्यादा आपका टाइम भी ना वेस्ट हो। अप्रत्यक्ष लाभ हेडिंग डालिए, उसके बाद लिखिए उपर्युक्त अप्रत्यक्ष लाभों के अतिरिक्त वनों से अनेक परोक्ष लाभ भी हैं जो भारत की कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। वन वातावरण के तापक्रम, नमी तथा वायु प्रवाह को नियंत्रित करके जलवायु में संतुलन बनाए रखते हैं। ये आंधी और तूफानों से हमारी रक्षा करते हैं और तथा गर्म व तेज हवाओं को रोककर देश की जलवायु को सम शीतोष्ण बनाए रखते हैं। और वनों में उत्पन्न होने वाले वृक्ष वातावरण से दूषित वायु कार्बन डाइऑक्साइड को अपने पोषण हेतु ग्रहण करते हैं, जबकि अन्य जीव जंतु ऑक्सीजन ग्रहण करके दूषित वायु निकालते हैं। इस प्रकार पेड़ पौधे वायु प्रदूषण को दूर करके पर्यावरण संतुलन में बनाए रखने में मदद करते हैं। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज के लिए बस इतना ही। और आज का आपका Model Paper समाप्त होता है Hindi का। और विद्यार्थियों, आपसे विनम्र विनती समझ लें या फिर अनुरोध समझ लें या रिक्वेस्ट समझ लें कि मेरी वीडियो को लाइक करें या ना करें, ये मेरे ऊपर डिपेंड नहीं करता, लेकिन सभी स्टूडेंटों के प्रति शेयर होना चाहिए, ताकि मैं चाहता हूं कि सभी विद्यार्थी अपने paper सेट में अच्छा अंक लाएं और अपने इंडिया में कुछ और नया चीज़ करके दिखाएं। जब वो टॉप करेंगे तो वो खुद आगे चलकर अपना भविष्य को उज्जवल करने की चाह रखेंगे। तो ठीक है, हाँ, वीडियो को अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और ना अच्छी लगी तो डिसलाइक करिएगा, और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं जो भी सब्जेक्ट का वीडियो बनाऊं आपके नोटिफिकेशन यूट्यूब पर खट से पहुंच जाए और आप उस वीडियो का लाभ उठा सकें और अपने परीक्षा सेटों में अच्छा अंक हासिल कर सकें। तो धन्यवाद। Dcp mix study channel को सभी जगह वायरल कर दीजिए और सभी जगह बता दीजिए कि इस पर हर सब्जेक्ट या जो भी आपको डाउट लगता है, जो भी आपको विषय में तनिक भी दिक्कत होती है तो हमसे आप मिल सकते हैं। मैं आपके सारे दिक्कतों को सॉल्व करने के लिए तैयार हूँ। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।